Hello dear students, welcome to Magnet Brains. मैं संचिता जैन आप सभी की एसएसटी एजुकेटर आज के सेशन में लेके आई हूं आप सभी के लिए class 10th के सामाजिक विज्ञान में भूगोल यानी कि Geography का चैप्टर नंबर 5, जिसका नाम है खनिज तथा ऊर्जा संसाधन। और आज हम जानने वाले हैं कि आखिर खनिज होते क्या हैं, minerals किसे कहते हैं। तो चैप्टर को शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जल्दी से जल्दी और ज़्यादा से ज़्यादा आज के सेशन को आप सभी लाइक कर दें, शेयर कर दें, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, क्योंकि मैग्नेट ब्रेन्स प्रोवाइड कराता है आपको क्लास 6 से लेके क्लास 12 तक के सारे courses free of cost high quality education के साथ, फुल्ली ऑर्गेनाइज कंप्लीट कोर्स के साथ। जी हाँ, हम आपके लिए कई सारे टॉप कोर्सेस हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में प्रोवाइड कराते हैं। सीबीएसई बोर्ड के साथ साथ MP board, UP board, Bihar board, Delhi board, Rajasthan board के सिलेबस को कंप्लीट कराया जाता है। कई सारे स्पेशल कोर्सेस हैं हमारे पास, जैसे कि वैदिक मैथ्स, क्रैश कोर्स, स्पोकन इंग्लिश, और इतने सारे कोर्सेस आपको एक ही सिंगल प्लेटफॉर्म पर हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ फुल्ली ऑर्गेनाइज कंप्लीट कोर्स के साथ एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कराए जाते हैं। अगर आपको ई बुक्स और ई नोट्स की भी आवश्यकता है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दी है, वहां जाइए, क्लिक कीजिए, ई बुक्स और ई नोट्स प्राप्त कर लीजिए। ऑलराइट, तो शुरू करते हैं आज का ये सेशन आपके लाइक और शेयर के साथ। खनिज क्या होते हैं, minerals क्या होते हैं, ये है आज का हमारा पहला टॉपिक। इसके पहले मैंने आपको इस चैप्टर का पूरा इंट्रोडक्शन पार्ट बता दिया है, चैप्टर का ओवरव्यू बता दिया है कि इस चैप्टर में हमें क्या-क्या पढ़ना है, खनिज और ऊर्जा संसाधन से रिलेटेड कौन-कौन सी बातें होती हैं जो इस चैप्टर में हम जानने वाले हैं। तो जैसा कि हमने जाना था कि चैप्टर के इंट्रोडक्शन वाले पार्ट में पहला टॉपिक था खनिज क्या है या minerals क्या होते हैं। चलिए तो जानते हैं। देखें तो <coughs> खनिज, सबसे पहली बात तो ये है कि खनिज एक प्राकृतिक संसाधन है, नेचुरल रिसोर्स है जो कि प्रकृति में पाया जाता है। प्रकृति से ही हमें सारे प्रकार के खनिज प्राप्त होते हैं, ये मानव निर्मित संसाधन नहीं है। ठीक है, क्लियर हो रही है बात? जैसे कि हम बात करें सोना, चांदी, हीरा, तांबा, काफी सारी लोहा, ऐसी काफी सारी धातुएं हैं, खनिज हैं। ठीक है, खनिजों को भी कई सारे प्रकारों में बांटा गया, धात्विक अधात्विक। लेकिन ओवरऑल जब हम minerals की बात करते हैं, खनिज की बात करते हैं, तो सारे एकदम प्राकृतिक संसाधन होते हैं, नेचुरल रिसोर्स होते हैं, प्रकृति से हमें प्राप्त होते हैं। ठीक है, अब आप कहेंगे कि कुछ चीजें बाजार में देखने में ऐसी मिलती हैं कि बिल्कुल नेचुरल लगती हैं, लेकिन वो होती नहीं है, मतलब नेचुरल नहीं होती हैं, प्राकृतिक नहीं होती हैं। जी हाँ, आप हम जैसे बात करें हीरा की, तो क्या हीरा मनुष्य बना सकता है, खुद से बना सकता है? नहीं।
हीरा जो है हमें प्रकृति से प्राप्त होता है, लेकिन हीरे के आभूषण बनाए जा सकते हैं। लेकिन जिस चीज के आप आभूषण बना रहे हो, जो चीज असली है वो प्रकृति से मिलती है। वैसे तो जो है प्लास्टिक के मोती हर जगह आपको मिल जाएंगे जो मानव ने बनाए हैं, लेकिन असली जब बात होती है, किसी भी प्राकृतिक संसाधन की बात होती है, तो वो प्रकृति में ही पाया जाता है। सोना चांदी के जेवर जो आपके बनते हैं तो ये सोना और चांदी जैसे खनिज प्रकृति में प्राकृतिक रूप से पाए जाते हैं। बाकी बाजार में नकली चीजें भी अवेलेबल हैं, ठीक है, लेकिन जो असली है वो नेचुरल है। क्लियर है बात? तो देखें, खनिज जो है एक प्राकृतिक रूप से विद्यमान समरूप तत्व है, ठीक है। खनिज क्या है? प्राकृतिक रूप से विद्यमान समरूप तत्व है जिसकी एक निश्चित आंतरिक संरचना होती है, ठीक है। जो उसका इंटरनल स्ट्रक्चर होता है किसी भी खनिज का वो निश्चित होता है। अलग-अलग खनिज की खनिज की जो क्रिस्टलीय संरचना होती है, उसकी आंतरिक संरचना होती है, वो एकदम अलग होती है, ठीक है। और वो खनिज अपनी संरचना, ठीक है, अपने गुण, अपनी विशेषता और अपनी बनावट के माध्यम से ही अलग रूप में दिखाई देता है। खनिज तो काफी प्रकार के होते हैं, कई सारे प्रकार के होते हैं, तो क्या सारे खनिज एक से दिखाई देते हैं? नहीं, ठीक है। खनिज जितने भी खनिज है प्राकृतिक संसाधन है, लेकिन उनकी अपनी अलग-अलग बनावट होती है, अलग-अलग गुण होते हैं, अलग-अलग विशेषता होती है, अलग-अलग उनका इंटरनल स्ट्रक्चर होता है, यानी कि अलग-अलग उनकी आंतरिक संरचना होती है। ऑलराइट, फिर क्या है, ये प्रकृति में अनेक रूपों में पाए जाते हैं, जिसमें सबसे कठोर हीरा व नरम चूना तक शामिल है। जी हाँ, कठोर से कठोर खनिज और नरम से नरम खनिज हमें हमारी पृथ्वी में देखने को मिलता है। ठीक, कई रूपों में पाए जाते हैं, कठोर खनिज भी पाए जाते हैं, नरम खनिज भी पाए जाते हैं। जैसे जब हम हीरा की बात करते हैं तो हीरा सबसे कठोर खनिज होता है। सबसे कठोर खनिजों की बात करें तो उसमें नाम आता है हीरा का। और सबसे नरम खनिज की बात करें तो किसका नाम आता है? चूना का। चूना में आप एक बूंद पानी डालोगे और आप उसको हाथ में ऐसे लेके देखोगे तो एकदम चिकनाहट आपको महसूस होगी, ठीक है, यानी कि एकदम तुरंत ही वो घुल जाएगा। तो नरम है क्योंकि, तो प्रकृति में खनिज जो है अनेक रूपों में पाए जाते हैं, जिसमें कठोर हीरा से लेकर नरम चूना तक शामिल होता है। फिर चट्टानें खनिजों के समरूप तत्वों के यौगिक हैं। अब ये जो खनिज पाए जाते हैं, सबसे पहली बात तो ये होती है कि हमें कहाँ से मिलते हैं, तो भाई ये पृथ्वी के अंदर चट्टानों के बीच में दबे हुए होते हैं, जहां से इनकी खुदाई करी जाती है और चट्टानों को निकाला जाता है। तो चट्टानें जो हैं खनिजों के समरूप तत्व के यौगिक हैं, ठीक है, ये समरूप तत्व हैं, एक से रूप में पाए जाते हैं और यौगिक के रूप में पाए जाते हैं। जैसे कि हम देखें कि कुछ चट्टानें जैसे चूना पत्थर केवल एक ही खनिज से बनी है। चूना पत्थर की बात करें तो वो सिर्फ और सिर्फ एक ही खनिज से बनी है।
लेकिन अधिकतर चट्टानें विभिन्न अनुपातों के अनेक खनिजों का योग है। जैसा कि हमने जाना कि खनिज जो है चट्टानों में हमें मिलते हैं और ये चट्टानें खनिजों के समरूप तत्वों के यौगिक हैं। यौगिक का मतलब क्या होता है? जब दो या दो से अधिक पदार्थ उसमें मिले हुए हों तब एक यौगिक का निर्माण होता है, ठीक है। लेकिन जब हम चूना पत्थर की बात करते हैं तो चूना पत्थर केवल एक ही खनिज से बनता है, उसमें कोई यौगिक नहीं होता, यानी कि दो या दो से अधिक पदार्थ उसमें नहीं मिले होते, उसमें सिर्फ एक ही खनिज होता है, सिर्फ और सिर्फ चूना। लेकिन अधिकतर चट्टानें विभिन्न अनुपातों के अनेक खनिजों का योग है। अब खनिज जो है हमें चट्टानों से मिलते हैं, लेकिन कई सारी अधिकतर ऐसी चट्टानें भी होती हैं जो कि अनेक खनिजों का विभिन्न अनुपातों में मिलकर के बनी होती हैं, ठीक है। और 2000 से अधिक खनिजों की पहचान वर्तमान में की जा चुकी है हमारी पृथ्वी पर, लेकिन अधिकतर चट्टानों में कुछ ही खनिजों की बहुतायत है। चट्टानों में पाए जाते हैं लेकिन हर प्रकार की चट्टानों में नहीं पाए जाते, केवल कुछ ही प्रकार की चट्टानों में खनिज बहुत ज्यादा मात्रा में पाए जाते हैं। क्लियर है ये बात? तो ये हो गई इसकी बेसिक इंफॉर्मेशन। और खनिज किस रूप में हमें मिलते हैं? खनिज जो है एक परत के रूप में मिलते हैं, परत के रूप में मिलते हैं, परत कहें या पपड़ी के रूप में मिलते हैं। क्लियर हो गई बात? तो खनिज के बारे में बेसिक इंफॉर्मेशन जान ली। अब देखो, अब बात क्या हो रही थी कि आ, कुछ खनिज जो हैं तत्वों का योग होते हैं। तो एक खनिज विशेष जो निश्चित तत्वों का योग है, उन तत्वों का निर्माण उस समय के भौतिक व रासायनिक परिस्थितियों का परिणाम है। अब आप कहेंगे कि कई सारे तत्वों के यौगिक आपस में मिल कैसे जाते हैं और उनके मिलने से खनिज का निर्माण कैसे हो जाता है। एक एग्जाम्पल तो हमने ये देखा कि चूना जो है, चूना सिर्फ एक ही खनिज है, उसमें सिर्फ एक प्रकार का ही खनिज पाया जाता है, उसमें कोई यौगिक नहीं है। फिर जो खनिज निश्चित तत्वों के यौगिक से बने होते हैं, यानी कि काफी सारे एलिमेंट्स के निश्चित अनुपात में एक निश्चित रेशियो में यौगिक के रूप में पाए जाते हैं, तो वो मिलते कैसे हैं? तो जब वो आपस में मिले होंगे, वो तत्व यौगिकों के रूप में मिले होंगे, तो उस समय उनका निर्माण जो है उस समय की भौतिक और रासायनिक परिस्थितियों के परिणाम स्वरूप हुआ होगा। इसके फलस्वरूप ही इसके फलस्वरूप ही खनिजों में विविध रंग, कठोरता, चमक, घनत्व तथा विविध क्रिस्टल पाए जाते हैं। अब अलग-अलग खनिज का अपना अपना रंग होता है, अपनी चमक होती है, अपनी कठोरता होती है, अपनी घनत्व होता है यानी कि डेंसिटी होती है, और अपने क्रिस्टल पाए जाते हैं। कैसे पाए जाते हैं? जैसे कि हम सोना की बात करें, सोने का रंग होता है एकदम गोल्डन पीला रंग का।
ठीक है, सुनहरा होता है। तो सोना गोल्डन रंग का ही क्यों होता है? चांदी जो है सफेद रंग की ही क्यों होती है? हीरा ट्रांसपेरेंट जैसा ही क्यों दिखाई देता है? चमकदार ही क्यों दिखाई देता है? तांबे का रंग ब्राउन ही क्यों होता है? पीतल का रंग पीला सा क्यों होता है? बताओ भाई। और भी कई सारे खनिज हैं, उनका रंग वैसा ही क्यों होता है? हाँ, तो उस समय जो भौतिक और रासायनिक परिस्थितियां हुई होंगी उन खनिजों के निर्माण के समय, उन्हीं के कारण खनिजों में विविध रंग, कठोरता, कठोरता हीरा सबसे कठोर पदार्थ है, चूना सबसे नरम पदार्थ है या खनिज है, क्यों है? ठीक है, तो सबकी अपने रंग है, अपनी कठोरता है, अपनी चमक है, अपना घनत्व है, अपने विविध प्रकार के उनमें क्रिस्टल पाए जाते हैं। यानी कि हर एक खनिज की अपनी अपनी विशेषताएं होती हैं, अपना अपना अलग स्वरूप होता है। क्लियर है? तो ये बात हो गई बेसिक सी बात एकदम minerals के बारे में कि व्हाट इज minerals या खनिज क्या होते हैं, कहाँ से हमें प्राप्त होते हैं, कैसे और क्यों हर एक खनिज का रंग और रूप और बनावट, हर एक खनिज का अपना गुण, अपनी विशेषता अलग-अलग होती है। ऑलराइट, क्लियर है बात? अगर कोई भी डाउट हो तो जल्दी से कमेंट करके बताइए, आपके हर एक सवाल का जवाब दिया जाएगा। चलिए तो चलते हैं और आज के सेशन में बस इतना ही। आज मैंने आपको बताया कि खनिज क्या होते हैं। Next Video जल्दी ही आएगा और कल ही आपको मिल जाएगा। नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड होता है आपको तुरंत उसकी इंफॉर्मेशन मिल जाए और आप हमारे साथ तुरंत जुड़ जाएं। अगर आप हमारे डेली के लाइव सेशन और रिकॉर्डेड सेशन से जुड़ना चाहते हैं, सारी चीजें उपलब्ध है मैग्नेट ब्रेन्स के यूट्यूब चैनल, वेबसाइट और एप्लीकेशन पर। मैग्नेट ब्रेन्स इंडिया का number one hundred percent free online education platform है। इसके अलावा अगर आप ई बुक्स और ई नोट्स भी चाहते हैं, उसकी लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, वहां से आप अवेल कर सकते हैं। हमारे पास आपके लिए कई सारे टॉप कोर्सेज हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में अवेलेबल है। सीबीएसई बोर्ड के साथ साथ Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board के सिलेबस को कवर कराया जाता है। काफी सारे स्पेशल कोर्सेस हैं जैसे कि वैदिक मैथ्स, क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश। और इतने सारे कोर्सेस आपको एक ही सिंगल प्लेटफॉर्म पर हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ फुल्ली ऑर्गेनाइज कंप्लीट कोर्स के साथ एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कराए जाते हैं। जी हाँ, मैग्नेट ब्रेन्स यूट्यूब के अलावा अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे कि Facebook, Instagram, Twitter, Telegram, WhatsApp पर भी उपलब्ध है। आप हमें वहां भी फॉलो कर सकते हैं, वहां से भी सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो आज के सेशन को ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर करते हुए चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। हमारे साथ बने रहिए, जुड़े रहिए, पढ़ते रहिए, खुश रहिए। Thank you so much.